येरोशेलम में इदे तजदीद हुई और जाड़े का मौसम था और येसू हैकल के अंदर सुलेमानी बरामदे में टहल रहा था पस यहूदी उसके गिर्द जमा हुए तु कब तक हमारे दिल को डावा डोल रखेगा? अगर तु मसीया है तो हमसे साफ कह दे मैंने तो तुम से कह दिया अगर तुम यकीन नहीं करते हैं जो काम मैं अपने बाप के नाम से करता हूँ वही मेरे का वहा है लेकिन तुम इसलिए यकीन नहीं करते हैं कि मेरी भेडों में से नहीं हो मेरी भेड़े मेरी बाते सुनती है और मैं उन्हें जानता हूँ और वो मेरे पीछे पीछे चली आती है और मैं उन्हें हमेशा की जिंदेगी बक्षता हूँ और वो अबत्तक होंगे कोई उन्हें मेरे हाथ से छीन ना लेगा मेरा बाप जिसने मुझे वो दी है सबसे बड़ा है और कोई उन्हें बाप के हाथ से नहीं चीन सकता मैं और बाप एक हैं यहूदियों ने उसे संगसार करने के लिए फिर पत्थर उठाए मैंने तुमको बाप की तरफ से बेहतर अच्छे काम देखा हैं उनमें से किस काम के सबब से मुझे संगसार करते हो अच्छे काम के सबब के लिए नहीं बलकि कुफर के सबब से तुझे संगसार करते हैं तु आद्मी होकर अपने आपको खुदा मनाता है क्या तुम्हारी शरियत में ये नहीं लिखा के मैंने कहा के तुम खुदा हो हम जानते हैं कि सहाईव हमेशा सच कहते हैं और खुदा ने लोगों को खुदा कहा जिनको खुदा का कलाम दिया गया बाप ने मुझे चुना और दुनिया में भेजा फिर तुम क्यों कर कहते हो कि मैं कुफर बखता हूँ क्या सिर्फ इसलिए कि मैं कहता हूँ कि मैं खुदा का बेटा हूँ अगर मैं अपने बाप के काम नहीं करता तो मेरा यकीन ना करो लेकिन अगर मैं करता हूँ तो गो मेरा यकीन ना करो मगर इन कामों का तो यकीन करो ताकि तुम जानो और समझो कि बाप मुझे में है और मैं बाप में उन्होंने फिर उसे पकड़ने की कोशिश की लेकिन वो उनके हाथ से निकल गया फिर येसु यर्दन के पार उस जगह चला गया जहां युहन्ना पहले बप्तिसमा दिया करता था और वहां ठहरा रहा बेहतरे उसके पास आए और कहा युहन्ना ने कोई मोजिजा नहीं दिखाया मगर जो कुछ युहन्ना ने उसके हक में कहा था वो सच था और वहां बेहतरे उस पर इमान लाए